ये संदेश आसाम के सब नागरिकों के नाम है। कोई 20 साल पहले मैंने ये आसाम का गमछा पहनना शुरू किया था। मेरा कोई परिवार का संबंध नहीं है, दिल से संबंध है, आसाम से, पूरे नॉर्थ ईस्ट से। और आज ये जो रिश्ता है वो मुझे आपसे संदेश दिलवा रहा है। आज मैंने पढ़ा कि प्रोफेसर हिरेन गोहाई को, अखिल गोगोई को और दूसरे साथियों के खिलाफ सेडिशन का मुकदमा लगा है, राष्ट्रद्रोह का मुकदमा बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने Citizenship Amendment Bill का विरोध किया है। ये Citizenship Amendment Bill है क्या? ये तो धोखा है। आसाम अकॉर्ड में देश ने, भारत ने, मैंने जो आसाम से वायदा किया था, उस वायदे के साथ धोखा है। भारत की सिटीजनशिप को हिंदू और मुसलमान में बांटने की कोशिश, ये तो भारत के साथ धोखा है, भारत के स्वधर्म के साथ धोखा है, आइडिया ऑफ India का वॉयलेशन है। इसका विरोध करने वाला देशद्रोही नहीं है, वो तो सच्चा देशभक्त है। और ये Citizenship Amendment Bill को लाने वाले लोग देशद्रोही हैं। मुझे शर्म आ रही है कि हमारे देश की संसद ने ऐसे बिल को पास कर दिया। अगर हिरेन गोहाई और अखिल गोगोई देशद्रोही हैं तो उस तरह से तो मैं भी देशद्रोही हूं। अगर उन्हें इस चार्ज पे जेल भेजा जाता है तो मैं मांग करता हूं कि मुझे भी भेजा जाए। गर्व होगा मेरा उनके साथ रहना जेल में इस बात के लिए। दोस्तों, इस गमसे का और तिरंगे का रिश्ता कोई तोड़ नहीं सकता। हम लड़ेंगे और हम सब मिलके जीतेंगे। जय आय अहम, जय हिंद।